हेलो दोस्तों, मैं हूं संजय, shikshak World में आप लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम alligation मिश्रण का दो पार्ट पढ़ चुके हैं, आज हम पार्ट थ्री पढ़ेंगे। आइए देखते हैं क्वेश्चन। एक बर्तन में साठ लीटर दूध है, इसमें से छः लीटर दूध निकालकर उसके स्थान पर उतना ही पानी डाल दिया जाता है। यह प्रक्रिया लगातार दो बार और किया जाता है, तो बर्तन में शेष दूध की मात्रा हमें ज्ञात करना है। ठीक है, यहाँ पर बोला है लगातार दो बार और, मतलब टोटल तीन बार काम किया गया है। तीन बार दूध को मिश्रण को निकाल कर उसमें पानी डाला गया है। ठीक है, आइए देखते हैं हमारा मिश्रण कितना है। एक बर्तन में साठ लीटर दूध है। ठीक, दूध कितना है? साठ लीटर, साठ लीटर दूध है। अब साठ लीटर दूध है, इसमें से छः लीटर निकाल लिया गया, छः लीटर निकाल लीजिए, कितना बचेगा? चौवन बचेगा, चौवन लीटर दूध, चौवन लीटर बचेगा। अब उसके बाद उसमें पानी डालने की बात हुई, हम छः लीटर दूध निकालें तो हमारा दूध बचा चौवन लीटर। अब इसके स्थान पर पानी की बात किया गया है। अब आइए देखते हैं पूरा टोटल कितना है दूध, साठ लीटर है। कितनी बार निकाला जा रहा है? तीन बार निकाला जा रहा है। ठीक है, निकालने के बाद मात्रा दूध का कितना हुआ? चौवन। कितने में से निकाला गया है? साठ लीटर में से। और यह प्रक्रिया कितनी बार टोटल है? तीन बार। कर लीजिए तीन बार गुणा, चौवन बटे साठ गुणे चौवन बटे साठ। ठीक, हम तीन बार क्यों किए? क्योंकि यहाँ पर लगातार दो बार और किया है, एक बार तो है, उसके बाद दो बार और किया, टोटल तीन बार हो गया। अब इसको काटिए, छः से काटिए, नौ बार में कटेगा, छः नौ चौवन, छः दाम साठ। अब इसको काटिए, छः नौ चौवन, छः दाम साठ। इसको काटिए, छः दाम साठ और छः नौ चौवन। ठीक, अब पूरा टोटल क्या हो जाएगा देखिए, अब एक इसको काट लीजिए, एक जीरो से एक जीरो, अब हो जाएगा छः गुणे नौ गुणे नौ गुणे नौ। अब नीचे क्या बचेगा? दस गुणे दस यानी सौ। ठीक, अब इसको देखिए, नौ का क्यूब कितना होता है? नौ गुणे नौ को करेंगे, नौ का क्यूब होता है सात सौ उनतीस और यहाँ पर गुणे छः है, गुणे छः कर लीजिए बटे सौ। ठीक, अब आइए आगे देखते हैं।
अब इसको गुणा कीजिए, इसको गुणा करेंगे नौ छंग चौवन के चार कैरी पाँच, फिर छः दूनी बारह, बारह पाँच सत्रह, ठीक, कैरी आया एक, फिर छः सत्ते बयालीस, एक तिरालीस बटे सौ, ठीक है। अब इसको भाग दे दीजिए, चार तीन दशमलव सात चार इतना आ जाएगा, तिरालीस दशमलव सात लीटर। ये शेष दूध की मात्रा है, शेष जो बचा है दूध की मात्रा, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। हमसे शेष दूध की मात्रा पूछा था, तीन बार निकालने के बाद छः छः लीटर कितना आएगा, वही हमको शेष दूध की मात्रा पूछा था। देखिए निकालने के बाद शेष दूध की मात्रा तिरालीस दशमलव सात चार आ गया, सात चार लीटर, ठीक। आइए अब श्रृंखला का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों श्रृंखला का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए, एक बर्तन में इक्यासी लीटर शुद्ध दूध है, ठीक, एक तिहाई लीटर दूध को पानी के साथ विस्थापित किया जाता है, यानी दूध निकालकर उसमें पानी डाल दिया जाता है। दोबारा एक तिहाई मिश्रण निकालकर, अब क्या हो गया, जब एक तिहाई दूध निकालकर उसमें पानी डालें तो मिश्रण बन गया। अब दोबारा एक तिहाई मिश्रण को निकाला जाता है और उसमें उतना ही पानी डाल दिया जाता है, तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात हमसे पूछा गया है, ठीक है। आइए देखते हैं। पहला काम क्या करेंगे, इक्यासी का एक तिहाई निकालते हैं। इक्यासी का एक तिहाई कितना होगा, देखिए तीन दूनी छः, तीन सात इक्कीस, समझ सत्ताईस लीटर, ठीक, सत्ताईस लीटर होगा। अब देखिए शुद्ध दूध कितना था, इक्यासी लीटर। इक्यासी में हम एक तिहाई निकाल कर उसमें पानी डाल रहे हैं, तब कितना बचेगा दूध, आइए देखते हैं। इसमें से सत्ताईस घटाते हैं, कितना बचेगा, चार और यहाँ पाँच, चौवन लीटर, चौवन लीटर दूध बचेगा, ठीक। अब कितनी बार किया गया है, आइए देखते हैं। पूरा टोटल शुद्ध दूध हमारा इक्यासी लीटर है। अब एक तिहाई निकालने के बाद दो बार किया गया है, ठीक। एक तिहाई निकलने के बाद चौवन लीटर दूध बचा, कितने में से, इक्यासी में से। फिर दो बार किया गया है, चौवन गुणे चौवन बटे इक्यासी, ठीक, हो गया दो बार। अब देखिए काटिए इसको, नौ से कटेगा, नौ बार में नौ नौ इक्यासी और नौ छः चौवन, ये भी नौ से कटेगा, नौ बार में और नौ छः चौवन, और कटेगा कटेगा, तीन दूनी छः, तीन त्रिक के नौ, तीन दूनी छः, तीन त्रिक के नौ। ठीक, अब तीन त्रिक के नौ हो जाएगा। अब इससे इक्यासी को भी काट सकते हैं, तीन त्रिक के नौ और नौ बार में इक्यासी कट गया। ठीक, कितना बचा, नौ दूनी अट्ठारह, दूनी छत्तीस, छत्तीस लीटर दूध बचा है। ठीक है, अब हमसे दूध और पानी का अनुपात पूछ रहा है। छत्तीस लीटर दूध आ गया, अब इक्यासी लीटर कितना था टोटल, इक्यासी लीटर था। आगे देखिए, पूरा टोटल टोटल दूध कितना था, इक्यासी लीटर, और यहाँ पानी डालने के बाद कितना लीटर बचा, छत्तीस लीटर। यहाँ इक्यासी था, अब डालने के बाद पानी छत्तीस लीटर शुद्ध दूध बचा। घटा लीजिए, कितना आएगा, पाँच, ग्यारह में से छः गया पाँच, और सात में से तीन गया चार, पैंतालीस लीटर ये क्या आया, पैंतालीस लीटर पानी। ठीक, हमसे पूछा क्या है, दूध और मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पूछा है। दूध और पानी का अनुपात पूछा है। दूध हमारा कितना आया निकल कर लास्ट में, छत्तीस लीटर बचा है, और पानी पैंतालीस लीटर। कटेगा, कटेगा कि नहीं, देखिए दो से काट, तीन से काटिए, बारह तीन छत्तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन चौक के बारह, तीन पचे पंद्रह। हमारा क्या अनुपात निकल कर आया, पानी और दूध का चार संबंधे पाँच का अनुपात आया। यही हमसे पूछा गया था। ठीक, कितना दूध और पानी का अनुपात होगा, चार संबंधे पाँच। क्या किए हम, पहले इक्यासी लीटर दूध था, उसका एक तिहाई विस्थापित किया गया है, दूध निकाल कर उसमें पानी डाल दिया गया, तो सत्ताईस लीटर निकालना पड़ेगा। सत्ताईस लीटर निकालें तो हमारा शुद्ध दूध कितना बचा, चौवन लीटर। यह प्रक्रिया दो बार किया गया है, इसलिए हम दो बार गुणा किए हैं। दो बार गुणा करने के बाद काटने के बाद सॉल्व करेंगे तो यहाँ शेष बचा हुआ दूध की मात्रा छत्तीस लीटर आएगा। अब पानी का जब दूध निकल गया तो पानी निकल जाएगा, इक्यासी लीटर दूध था पूरा, अब उसमें से हम छत्तीस लीटर दूध घटा देंगे, जो आएगा पैंतालीस, पानी आ जाएगा, पैंतालीस लीटर पानी हो गया। ठीक, उसके बाद हम दूध और पानी का अनुपात निकाल लेंगे, हमारा चार संबंधी पाँच का अनुपात आ जाएगा। ठीक है, आइए दोस्तों श्रृंखला का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन, शुद्ध दूध से भरे हुए बर्तन से 20 लीटर दूध को निकालकर उतना ही मात्रा पानी मिला दिया जाता है। यह प्रक्रिया तीन बार दोहराई जाती है। तो तीसरी प्रक्रिया के बाद शुद्ध दूध की मात्रा कितना परसेंट बचा है वो हमसे पूछा गया है। आइए देखते हैं। कोई भी चीज़ सौ परसेंट पे होता है, कोई भी चीज़ सौ परसेंट रखा जाता है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर बर्तन में शुद्ध दूध सौ लीटर सौ परसेंट था, ठीक। इसमें से हम बीस परसेंट निकाल लिए, निकाल लीजिए बीस परसेंट, तो कितना बचेगा? अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट बचेगा, ठीक है। यह प्रक्रिया तीन बार किया गया है। आइए देखते हैं टोटल कितना था, सौ परसेंट। सौ परसेंट में से बीस परसेंट जब निकाल दिए तो कितना बचा? अस्सी। कितने परसेंट से? सौ, सौ में से निकाला गया यह, ठीक है। फिर अस्सी बटे सौ गुणे अस्सी बटे सौ, तीन बार बोला है। ये प्रक्रिया कितनी बार किया गया है? तीन बार किया गया है, ठीक है। अब देखिए ए बीस चौका अस्सी, बीस पंजे सौ, ठीक, बीस चौका अस्सी, बीस पंजे सौ, चार बार में कटेगा, नीचे पांच बार में, ठीक है। अब ये पाँच पचे पच्चीस, दो बार से काट लिए, पाँच बजे पच्चीस से चार बार में कट जाएगा पूरा पूरा, ठीक है। अब क्या बचेगा, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, टोटल आ जाएगा चार गुणे चार गुणे चार गुणे चार, चार बार हो जाएगा, एक दो तीन चार, नीचे कितना बचा पाँच। अब गुणा कीजिए, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ गुणे चार कीजिए, चौंसठ गुणे चार, चार चौका सोलह, छः चौका चौबीस, एक पच्चीस, ठीक। कितना आ गया दो सौ छप्पन बटे पाँच। अब भाग दे दीजिए, पाँच बार में जाएगा, पाँच पचे पच्चीस, अब पाँच एक कम पाँच, एक बचेगा, पाँच दूनी दस, कितना बचेगा? इक्यावन दशमलव दो परसेंट। आंसर हमसे यही पूछा गया था। ठीक, शुद्ध दूध तीसरी प्रक्रिया के बाद शुद्ध दूध मात्रा घटकर कितनी रह जाएगी? इक्यावन दशमलव दो परसेंट रह जाएगी। ठीक है, समझ आया? कोई भी चीज़ सौ परसेंट होती है, ठीक, घटाएंगे सौ में से बीस, अस्सी बचेगा। उसके बाद तीन बार बोला है इसलिए तीन बार किए हैं गुणा। अब काटने के बाद दो सौ छप्पन बटे पाँच आएगा निकल कर हमारा इक्यावन दशमलव दो परसेंट। ठीक है, आइए दोस्तों श्रृंखला का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक सोनार के पास दो प्रकार का सोना है, एक बारह कैरेट और दूसरा सोलह कैरेट शुद्धता वाला है। वह दोनों को किस अनुपात में मिलाए ताकि पंद्रह कैरेट शुद्धता वाला आभूषण बन सके। ठीक है, पहला देखिए बारह कैरेट वाला है, इसको मिश्रण वाली विधि से लगाते हैं। पहला बारह कैरेट, दूसरा सोलह कैरेट। वो पूछ रहा है किस अनुपात में मिलाएं कि पंद्रह कैरेट वाला शुद्धता हो जाए। ठीक है, अब इसको तिर्यक घटा लीजिए, पंद्रह में से बारह जाएगा तीन और सोलह में से पंद्रह जाएगा एक। क्या अनुपात निकल कर आया? एक संबंध तीन। यदि हम एक संबंध तीन के अनुपात में मिला दें बारह और सोलह कैरेट वाले सोना को, तो पंद्रह कैरेट शुद्धता वाला आभूषण बन सकेगा। ठीक है, इसमें कुछ करना नहीं होता है, जो दिया रहे उसको लिख लीजिए और जो दोनों में कॉमन हो उसको बीच में करके घटा लिया जाता है। ठीक है, आइए दोस्तों श्रृंखला का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिया है, एक व्यापारी के पास दस क्विंटल सेब है, उसने सेब का कुछ हिस्सा दस परसेंट लाभ पर और बाकी हिस्सा बीस परसेंट लाभ पर बेच दिया। इस प्रकार उसे कुल चौदह परसेंट लाभ प्राप्त हुआ। तो उसने बीस परसेंट लाभ पर कितना सेब बेचा है? यहाँ पर देखिए, जब लाभ है तो पूरा लाभ होना चाहिए, बीच में कोई हानि नहीं होना चाहिए। यदि हानि है तो सिर्फ हानि रहना चाहिए तीनों केस में। देखिए पहले में दस परसेंट लाभ है, पहला दस परसेंट लाभ, दूसरा कितना दिया है बीस परसेंट लाभ, ठीक, और यहाँ पर टोटल कितना हो रहा है, चौदह परसेंट लाभ प्राप्त हो रहा है। सब लाभ में है, हानि में कोई नहीं है। ठीक है, इसलिए alligation लगेगा। बीस में से चौदह घटाइए, छः आएगा। अब चौदह में से दस घटाएंगे, चार आएगा। कटेगा, काट लीजिए, दो तीन छः, अब ये दो। टोटल अनुपात कितना निकल कर आया, तीन संबंधी दो के अनुपात। इसको जोड़ेंगे कितना आएगा, पाँच आएगा। अब देखिए एक क्विंटल बराबर कितना होता है, एक क्विंटल बराबर सौ के जी होता है। ठीक, तो यहाँ पर हमसे कितना दिया है, दस क्विंटल। दस क्विंटल में कितना हो जाएगा, दस क्विंटल बराबर एक हज़ार के जी। ठीक, अब देखिए अनुपात आया पाँच, पाँच के बराबर कितना हो जाएगा टोटल, दस, एक, एक हज़ार के जी। ठीक हो जाएगा इस अनुपात के बराबर, क्योंकि पूरा टोटल सौ क्विंटल है और दस क्विंटल, अब उसको किलो में बदलेंगे तो एक हज़ार क्विंटल आएगा। पाँच के बराबर एक हज़ार, तो एक के बराबर, एक के बराबर दो सौ के जी। ठीक, तो हमसे पूछा क्या है, बीस क्विंटल, बीस परसेंट वाला लाभ, बीस परसेंट वाला लाभ कितना है, दो। ठीक, बीस परसेंट वाला लाभ दो है, बीस परसेंट लाभ वाला दो है, एक का मान दो सौ है तो दो का मान चार सौ के जी। ठीक, हमारा आंसर निकल कर आ गया चार सौ के जी। हमसे यही पूछा था बीस परसेंट लाभ पर कितना सेब बेचा गया, चार सौ के जी बीस परसेंट लाभ पर सेब बेचा गया। ठीक है, यदि वीडियो पसंद आया दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।